क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताके आप देख सको वीडियो सबसे पहले है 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 लोगाइस वेल्कम टुम यूट्यूब चैनल जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको एक नॉर्मल सी एक्सेसाइज दी थी और इसे ट्राय करने के लिए बोला था तो आपने ट्राय किया रहेगा तो जिसका भी एक्सेसाइज हो गया तो बहुत अच्छी बा सबसे है। सब सक करना था अइसका मैं सरुटाइं बताना लो तो बहुत सिंपल है सबसे हमने एक फंक्ष्येड करेंखे रिवस-ß और तो रिवस-डाजर नाम चेकлив रिवस-धियर बाद में फिर से अंदर जूकächst जाएगा तो एक परामेट्र पास कर देंदो हमें रग दिय जैसे कि जावा उसी प्लस में हम कर लिए करते तो पाइथन में कुछ भी चीज फंक्शन के अंदर इफ के अंदर एल्स के अंदर एक्जिवूट करने के लिए कुछ भी प्रोग्राम इसके लिए हम कॉलन बगाते हैं जिससे कि पाइथन के इंटर को पता चलता है कि यह कोड आए इसके अंदर एक्जिवूट करना है तो देख से तो जैसे मैं एंटर मारा थोड़ा से स्पेस आ गया है तो इसके बाद फिर हमें एक खाली लिप बना देगे जिसके अंदर हमारा रिवर्स ओडर होएगा वह हमारा प्रिंट होएगा तो इसके लिए मैं खाली का नाम रख देता हूँ जैसे कि empty list नहीं रखता हूँ मैं रखता हूँ वैल्यू करके मैं list का नाम रख देता हूँ value बाद में फिर यह खाली list मैंने create कर लिया तो यह मैंने value हमाला variable है और यह देख सकते हो खाली list create होगी value नाम की तो यह हो अब बाद में फिर हमें loop लगाना है for i in a जो एक लिस्ट रहेगी जब मैं प्रोग्राम एक्जिगूट करूंगा तो इधर parameter अपना list का पास करूंगा list का नाम पास करूंगा इसके अंदर जितने भी value रहे में लिष्ट का नाम लिख देता हूं value बाद में dot append यह लिखने के बाद अब मुझे है ना जो आई के अंदर सबसे पहला महेंदर आया इसे reverse करना तो बहुत सिंपल है जैसे indexing में और मैंने बहुत सार स्लाइसिंग में बताया हूँ रिवस कैसे करना तो आप मेरे सभी वीडियो को follow कर रहे है तो आपको पता रहाएगा नहीं पता तो आप डिस्क्रिप्शन में ने तो मेरे square bracket यूज करते तो square bracket डाल दिया बाद में फिर आपको लगा देना double column और minus one तो मैंने minus one लगा दिया double column और minus one तो यह हमारा जो कि मैं अंदर इसके अंदर आई के अंदर आया बाद में फिर यह reverse order हो गया और यह append होके value value नाम की लिश्ट इसके अंदर चले गया तो यह हमारा function create होगा यह हमारा background में और कोगा तो इसके अंदर कोई भी जो argument हम पास करेगे कोई भी लिश्ट का नाम पास करेगे विसके अंदर कुछ भी जितने भी value हो सकते है चार पांच है तो सभी का है न आउटपूट जो कि वह reverse order में print कराएगा अब मैं इसे enter करता हूँ बाद में return करा देता हूँ हमारा list को जो कि हमारी list का नाम में value यह हमारा function completely create हो गया function का benefit यह होता है कि आपको बार बाक कोड ना लिखना पड़े यह आपने code लिख दिया आप जितने चाहिए इतना file में import करके इस फाइल को यूज कर सकते है तो यह function का मारा बहुत बड़ा benefit है अब इसके पाद जैसे कि मैं नेम नाम की list create करता हूँ इसके अंदर कुछ में name assign करा देता हूँ जैसे मैंने उपर के बता हूँ हो मैं अंदर बाद में फिर मैंने बताया है संतोस और बाद में फिर मैंने बताया मन्नू और एक और नाम डाल देता हूँ मैं इदर दरपन तो मैंने चार नाम इसके अंदर assign करा दिये अब मैं इसको जो देख सकते हो function create क्रेट क्या हूँ इसे मैं call करता हूँ तो call कैसे करते बहुत सिंपल है print बाद में हमारे function का नाम जो आप देख सकते हो रिवास ओर बाद में फिर हमारे जो लिष्ट है विसका नाम तो मैं देख सकते हो है नेम नाम का हमारे लिष्ट है और लिष्ट का नाम ही नेम है अब इससे में save करता हूँ और run करके आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो मैंने जो भी वैल्यू उसके अंदर पास के आप देख सकते हूँ यह मैं अंदर संतोष मन्नों तो सभी का reverse order मेरा print हो गया है तो बहुत सिंपल था इस तरह हमारी exercise का solution था तो जिसने try किया जिसका हो गया बहुत ही अच्छा वो जिसका नहीं हुआ तो वीडियो यह विडियो बस इतनाई और भी चीथ देखेगए हम लिष्ट के बारे में तो नेक्स वीडियो में नेक्स वीडियो रिबीु जाए कि बेसिक से लेकिए अड़ान्स पादें की प्लेइलिस्ट के लिंग भी आपको डिस्क्रप्शन में मिल जाएगी और आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो यह सब्सक्राइब कर दीजिए और आपने अभी तिक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इधर राट कर बटन निकाए इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यों सो मच वोचिंग इस वीडियो